हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों कि अगर आपके फोन पर यहाँ पे कंटेक्ट में कॉल का नोटिफिकेशन नहीं आता है यानि कि अगर आपके फोन में कोई आपको कॉल करता है तो जो notification रहता है वो आपको यहाँ पे सूर नहीं करता है तो इसके वज़े से आपको बिल्कुल भी पता नहीं चल पाता है कि आपके फोन में यहाँ पे कॉल आ रहा है तो चलिए दोस्तो इस problem को ठीक करते हैं तो इसको जो है आपको ठीक करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे अपने phone को एक बार reset कर लिजे या तो फिर अपने phone को एक बार बंद करके on कर लेना है तो एक बार try करके जरूर देखिएगा और उसके बाद अगर आपकी problem solve नहीं होती है तब आपको यहाँ पे अपने phone में सबसे पहले setting को open कर लेना है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको application में आना है और यहाँ पे आपको manage application में click कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे search bar में click करना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से contact लिखना है contact and dialer जिसके बाद जैसे आप लोग यहाँ पे contact and dialer लिखेंगे तो फिर यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा तो आप लोग उसको open करिए open करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को app permission में जाना है और app permission में आने के बाद आपको यहाँ पे जितना भी permission दिखाई देता है आप लोग यहाँ पे सभी permissions को one by one click करिए और उसको जो है allow कर लिजिए तो यहाँ पे आपको जितना भी permission दिया है सभी permission को इस तरीके से allow कर लेना है और उसके बाद才 को notification को option आ जाएगा आप लोग notification में click करें और यहाँ पे आपको notification को allow कर लेना है और उसके बाद आपको यह सारी settings करनी है और उसके बाद भी अगर आपकी problem solve नहीं होती है तब आपको यहाँ पे श्टोरिज में जाना है और इसको जो है आपको clear all data कर देना है clear all data जैसे ही आप लोग यहाँ पे करेंगे तो आपकी problem यहाँ पे solve हो जाएगी तो guys अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए और channel को subscribe भी कर लीजिए